चोटा भीम देखो इस से अच्छा, अप्टर वाचिंग इस टीजर, मैं रिस्पेक्ट ओर सक्तिमान है राज़ 1,000 परसेंट, लिटरली नो जोक, सीजे और वेफेक्स और बालवीर इस फार बेटर दन दिस, मैं रिस्पेक्ट पर बालवीर अप्टर वाचिंग कि एसी होगी पर उसके बाद इसके कुछ लुक्स आये और कुछ टीज आये और जो पोस्टर भी आये उससे हमें ऐसा लागा कि ये फिल्म कुछ तो नया हटके प्रेजेंट करेंगी और मोशन वीएफेक्स का कुछ तो सही इस्तमाल करेंगी पर जब इसका कल टीजर आया त तो सब पानी में फिर गया क्योंकि इतना वहयाट टीजर मैंने इससे पहले कभी भी नहीं देखा था क्योंकि आपने पास्सो करोड बजेट बताए मतलब इतना ज्यादा इन्वेश्ट किया है पर जो इसका एंड प्रोडट है वो इतना ज्यादा वहयाट हो सकता है ये मैं इस अपने भी नहीं सोचा था क्योंकि रामायन एक अपने आप में एक एपिक एडवेंचर स्टोरी है और अगर आपको बजेट से इशू है तो आप स्टोरी भी अगर सही डंग से दिखाए तो भी कुछ ना कुछ तो अच्छा आप कर सकते हो पर ये जो टीजर है इसमें स काला गया है और यहाँ पर जो वी एफिक शॉट लग रहे है वह भी चाइल्डिश लग रहे है कार्टुश लग रहे है कुछ भी रियल लग ही ने रहा और यहाँ पर जो बैक्राउंड म्यूजिक वगरा है वह तो अच्छा है मतलब ठीक ठागे गुजबंस क्रेट करने मे यहाँ पर कोई चीज ही नहीं है और बात करें लुक वगरा कि तो रावन का लुक तो अभी मौडन एरा का लग रहा है और जो आदिपूरुश मतलब रामायन का लुक है वो भी कुछ खास नहीं रहा और जो एक्शन सीन से वो भी ज्यादा इतने इंप्रेसिव नहीं लग और बात करो तो यह टीजर हर एक एंगल में हमें डिस्पॉइंट ही करता है कुछ इंप्रेस कर ही नहीं पाता यह टीजर और जो उम्मीदे थी आदिपूरुश से वो तो अब वो तो अब सही बेकार ही गई है अब उम्मीद लगाना कुछ हाइदे मन सावित होगा यहसा त पर होता तो कुछ नहीं है और अगर यही आपका एंड प्रोड़क्ट है तो मुझे तो ऐसा लग रहा है कि इससे ज्यादा वहयात प्रोड़क्ट मैंने अभी तक देखा ही नहीं तो आपको कैसा आदिपूरुश का टीजर लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएए और आपके भी विचार वगेरा हमें बताएए और अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में यू आर शेयर में